हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, Delivery का समय काफ़ी ज़्यादा मुश्किल भरा होता है। अगर आप नौ महीने की गर्भवती हो चुकी हैं तो आपको हर महीने और हर वक्त ये चिंता ज़रूर सताती है कि आपकी Delivery के समय आप क्या महसूस करेंगी और आपको कैसे पता लगेगा कि अब आपकी Delivery में कुछ ही घंटे बचे हुए हैं। मैं आपको कुछ ऐसे संकेत बताने वाली हूँ जिससे काफ़ी आसानी से आप ये समझ सकेंगी कि अब आपकी Delivery काफ़ी जल्दी हो जाएगी, कुछ ही घंटों में हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है कि कुछ महिलाओं को अगर लक्षण नहीं पता होते हैं, उनको ये नॉलेज नहीं होता है कि Delivery के पहले महिलाएं क्या महसूस करती हैं और कैसे आपको पता लगाना है कि अब Delivery में कुछ ही घंटे बचे हैं, तो वैसी महिलाओं को काफ़ी ज़्यादा परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है। इसलिए अगर आप उन लक्षणों को समझ जाएंगी तो आप खुद से भी अपने आप की तैयारी कर पाएंगी और आपको मुसीबतों का सामना बहुत कम करना पड़ेगा। सबसे पहला लक्षण देखिए फ्रेंड्स, फॉल्स कॉन्ट्रैक्शन पेन एक आना बहुत ही स्वाभाविक कार्य होता है जो कि प्रेगनेंसी में कई बार होता है। ये दर्द फ्रेंड्स Delivery के वक्त होने वाले दर्द के जैसा ही होता है, लेकिन कई बार ये फॉल्स पेन आकर रुक जाता है, यानी आपको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये दर्द कई बार पीठ की तरफ से आपके प्राइवेट पार्ट तक होता है, कई बार ये आपके पेट के निचले हिस्सों में बहुत तेज होता है। फ्रेंड्स, ये पेन कई बार आता है और फिर ख़त्म भी हो जाता है, लेकिन जब आपकी Delivery का समय नज़दीक आता है, वैसे तो पूरी आपकी इकतालीस हफ्तों की प्रेगनेंसी होती है, लेकिन जो ड्यू डेट आपको दी जाती है, जो डॉक्टर जो सोनोग्राफी रिपोर्ट के अनुसार बताते हैं, लगभग उससे पंद्रह दिन पहले या फिर आपकी सप्ताह भर पहले Delivery हो सकती है। तो ये जो लक्षण मैं आपको बता रही हूँ वो आपको दस से पंद्रह दिन पहले महसूस हो सकते हैं, कुछ घंटे पहले भी महसूस हो सकते हैं। लगातार अगर आपको इस तरीके का संकुचन वाला दर्द आ रहा है और ये दर्द काफ़ी जल्दी जल्दी आता है और ये दर्द कमर की तरफ से आपके पेरू की तरफ यानी पेट के निचले हिस्सों के तरफ काफ़ी ज़्यादा तेज हो रहा है, तो आपकी Delivery बहुत जल्दी होने वाली है। इसके अलावा फ्रेंड्स, दो, जो दूसरा लक्षण होता है, कई बार महिलाओं की पानी की थैली फट जाती है। अगर आपको बिल्कुल ही पानी के जैसा तरल पदार्थ निकलता हुआ कंटिन्यू महसूस हो जिससे आपका कपड़ा खराब हो रहा है, तो आपको बिल्कुल वक्त नहीं जाया करना चाहिए, तुरंत आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। पानी की थैली फटना एक नॉर्मल Delivery होने की तरफ इशारा करता है। कई बार दोस्तों पानी की थैली फटने के कुछ घंटे बाद ही आपकी नॉर्मल Delivery हो जाती है। अगर आपको पानी की थैली फटने के बाद दर्द नहीं आता है, फिर भी आपको आर्टिफिशियल पेन के लिए इंजेक्शन दिए जाते हैं जो कि काफ़ी सेफ होते हैं और जिससे आपकी Delivery हो जाती है। कई बार महिलाओं की पानी की थैली फटने के बाद उनका दर्द स्टार्ट होता है, तो इस तरह का भी आपको महसूस हो सकता है। इसके अलावा इस समय महिलाओं को काफ़ी ज़्यादा टेंशन, चिड़चिड़ापन होता है। बहुत ज़्यादा गुस्से में भी बहुत सारी महिलाएं रहती हैं अंदर से, क्योंकि उनका बहुत ज़्यादा जो तबीयत होता है वो साथ नहीं देता है, दर्द काफ़ी ज़्यादा रहता है और भी कई सारे शारीरिक रूप से बहुत ज़्यादा कष्ट होते हैं, जिस वजह से महिलाएं जो हैं चिड़चिड़ी सी रहती हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाओं को म्यूकस प्लग काफ़ी ज़्यादा जाने लगता है। ये हो सकता है कि आपकी Delivery के सप्ताह भर पहले से हो, काफ़ी ज़्यादा तरल पदार्थ थिक सा जैसे कि च्युइंगम होता है, बिल्कुल इस तरीके का क्रीम कलर का डिस्चार्ज आपको निकलने लगता है। ये भारी मात्रा में निकलता है, कई बार ये पिंक कलर का भी हो सकता है क्योंकि इसमें कुछ ब्लड में मिक्स हो सकते हैं, तो उसमें भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप डॉक्टर से बराबर परामर्श लेते रहिए और इस दौरान आपके सर्विक्स का मुंह भी चेक किया जा सकता है कि वो कितना खुला है, कितने सेंटीमीटर तक वो खुला है, क्योंकि नॉर्मल Delivery के लिए आपका जो बच्चेदानी का मुंह है वो 10 सेंटीमीटर तक खुला होना चाहिए, जो कि धीरे-धीरे होता है। तो इसके लिए हो सकता है डॉक्टर आपका चेकअप भी करे। तो I really hope कि इस तरीके से आपको जो लक्षण महसूस होंगे नौवें महीने में या फिर ड्यू डेट के आसपास, तो आप बिल्कुल देरी ना करें और तुरंत हॉस्पिटल की तरफ भाग लें। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर मन में कोई और सवाल है तो आप मुझे ज़रूर मैसेज करिए। और फ्रेंड्स, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। और फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। आप अपना पूरा ध्यान रखिए। टेक केयर दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।